दोस्तो ये जो हमारे पास ये एरफोन है आज हम इसका करेंगे रिव्यू क्योंकि हमने इसकी अन्बोक्सिंग पहले भी अपने चैनल पर कर रखी है लगवख एक से दो मेहिने हो चुके हैं जदी आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हो आज मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा कि sound की quality कैसी है build quality कैसी है experience मैं सारा कुछ share करूँगा आपके पास और इसकी battery life कैसी है सब कुछ जानेंगे इस बीडियो तो जैसे कि मैंने इसे use करा है अच्छी तरों से मेरे से खिची भी कितनी बार है पर यह अभी तक है खराब नहीं हुई है इसके जो speaker है वे भी काफी अच्छी है लेकिन एक बात इसमें है किसके sound जो है वो ज़्याद अच्छी नहीं है एक triple quality के sound अच्छी मिलते हैं इसके अंदर लेकिन bass इसमें अच्छी quality कैं नहीं है BASE बिलकुल भी नहीं है एक normal quality की BASE मिलती है triple की quality ज्याद अच्छी मिल जाती है wire की बात कर जाएब copper के wire मिल जाते है wire की quality भी अच्छी है और यहाँ पर जो इसके neck की quality है वो इस परकार की मिल जाती है काफी धांसू और काफी signing full यह मिलती है और यहांपर जो तीन बटन है, इनकी भी quality ठीक है, माइक की quality भी ठीक है और यहांपर charging connector भी काफी अच्छी से protect कर रखा है और guys इसकी battery का तो कोई जवाब भी नहीं, इसकी battery जो है बहुत ही जाद अच्छी मिल जाए, बेक अप लगवग मिल जाता है, 20-25 घंटे का यानि कि मैंसे 2-3 दिन में इसको चाल रिखलता हूं जितना मैंसे जोज कलता हूं जब तक यह डाउन नहीं होती है इसकी sound की quality नॉर्मली है जैसे कि मैंने आपको बोला है बिल्ड क्वालेटी भी काफी मेरे से यह खोबी गई है जैसे कि अब देख सकते हो यह खोचुकी है मैंने यह अलग से लगाई हुई है इसके दोनों ही खोचुकी थी इसके स्पीकरों में भी जाली लगी हुए लगे वगाए और के लिए वह best है और यह थी आप इसमीस पुराने सुनीटे उन चाते है या फिर मीडियम सुनना चाते हो तो उसके लिए वह best है अच्छी है लेकिन बैटी लाइब भी अच्छी है और इसके साउंड जो है उसमें ट्रबल मिलते हैं इसमें बेस नहीं मिलता है जैसे कि मैंने आपको बता दिया है ज़दी आप इसे पर्चेस करना चाहते हो तो कर सकते हैं उससे भी जाकर देख सकते हो लिंक आई बटन पर म आईज आज की वीडियो के लिए से रिपित नहीं अगर वीडियो अच्छे लगी हो वीडियो को लाइक केजिए चैनल को सबस्साइब केजिए मिलते हैं और ऐसे ही रिवीव वीडियो में या फिर अन्बॉक्सिंग वीडियो में